हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर लेकर आया हूँ, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जो अभी अभी आपका CHSL का पेपर हुआ है, पहली शिफ्ट का जो भी पेपर हुआ है दोस्तों, बिल्कुल आसान ये पेपर आ गया है। जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर आ गया है। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया तो दोस्तों 100% आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे, क्योंकि जो भी आपके सवाल पूछे गए हैं, जो भी आपके सवाल पूछे गए सभी को मैं ट्रिक से कराऊंगा। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया तो दोस्तों अगली शिफ्ट में आपके 9 से 10 सवाल रिपीट करने वाले हैं। तो देख लेते गाइस, सभी सवालों को ट्रिक से कर लेते हैं जो भी पहले शिफ्ट में पूछे गए। और गाइस एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आप 2021 में मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, ये प्लेटफॉर्म आपके लिए बेस्ट रहेगा सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए। आपको करना क्या है, नीचे जो ये लाल कलर का बटन दिया गया है इसको दबाकर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन और एसएससी के सारे नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे हमारे चैनल examatic study पर। देख लेते हैं गाइस क्या क्या सवाल पूछे गए। पहला सवाल आपके सामने है, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2020 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2024 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? यह किया जाएगा फ्रांस में। फ्रांस इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, रिलायंस फाउंडेशन द्वारा भारत का पहला कोविड नाइन्टीन सेंटर कौन से अस्पताल में बनाया गया? तो गाइस ये बनाया गया सेवन हिल्स अस्पताल में। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो गाइस ये आपके हैं मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री, एमपी इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, इराक के राष्ट्रपति बरहम सोले ने हाल ही में किसे प्रधानमंत्री के रूप में नामित किया है? तो गाइस इनका नाम है अदनान जुर्फी। अदनान जुर्फी इस सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, जो आपका न्यू डेवलपमेंट बैंक है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो गाइस ये आपका है चाइना के शंघाई में। सेकंड ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों जो भी मैं सवाल लेकर आया हूँ 100% रियल सवाल है। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया तो दोस्तों 100% आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे। मैं उम्मीद करता हूँ सभी प्यारे बच्चों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए नीचे लाल कलर का बटन दबाकर आपने चैनल को सब्सक्राइब भी आपने कर लिया होगा। देख लेते हैं अगला सवाल।
एक सवाल गाइज आपसे ये भी पूछा गया, भारतीय रेल ने गरीब कल्याण रोजगार अभियान के तहत कितने राज्यों में रोजगार का सृजन किया है? तो गाइज कितने राज्यों में किया है? टोटल किया है छह राज्यों में। कौन कौन से? उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश और राजस्थान। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइज आपका ये भी बढ़िया पूछ लिया गया, किस देश ने उन्नत मिसाइल रक्षा प्रणाली एरो दो का सफल परीक्षण किया है? तो गाइज ये ये देश है आपका इजराइल। इजराइल इस सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइज आपका ये भी बढ़िया पूछ लिया गया, किस दिन विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है? तो गाइज ये किस दिन मनाया जाता है? ये मनाया जाता है पंद्रह मार्च को। पंद्रह मार्च इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों जो आपके दिवस है उनसे भी आपके काफ़ी सवाल पूछे जा रहे हैं, उनको पढ़कर जरूर जाएंगे। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पूछ लिया गया, किस भारतीय को मोजार्ट ऑफ मद्रास का लोकप्रिय नाम दिया गया है? तो गाइस इनका नाम है A R Rahman. A R Rahman इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये इतिहास से पूछा गया, 1526 में भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो गाइस इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा बाबर। दोस्तों अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, आगे आपकी बहुत बड़ी खुशखबरी है, आपको ट्रिक से बताने वाला हूँ सारे सवाल। वीडियो को ध्यान से देखते हुए जरूर चलेंगे। देख लेते हैं अगला सवाल। सोशल हार्मनी पुस्तक किस भारतीय प्रधानमंत्री द्वारा लिखी गई है? तो गाइस ये लिखी गई है पीएम मोदी जी के द्वारा। पीएम मोदी इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, एच I L India ने हाल ही में किस बैंक के साथ ग्राहक भुगतान पोर्टल लॉन्च किया है? तो गाइस ये किया है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ में मिलकर। देख लेते हैं अगला सवाल। तो गाइस ये आपका अंग्रेजी का सवाल पूछा गया, आपको बताना था जो ये ऊपर फ्रेज दिया गया है इसका मीनिंग क्या है। Someone who has had a limb removed surgically, यह आपको बताना था। Someone who had a limb removed surgically, तो गाइस हैंडीकैप, म्यूटिलेटर, एम्प्यूटी या डिफरेंटली एबल्ड। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा एम्प्यूटी। एम्प्यूटी इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। थर्ड ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इंग्लिश के सवाल काफ़ी आसान थे, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, एक एक सवाल बड़ा आसान था। दोस्तों मैं एक सवाल आपसे ये भी पूछा गया, an extreme fear of darkness, an extreme fear of darkness, इसका मीनिंग क्या है? चार ऑप्शन है आपके सामने, राइट आंसर मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूं यहाँ पर। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका निक्टोफोबिया। फोर्थ ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ लाइक कर दिया होगा आपने, चैनल को आपने सब्सक्राइब भी कर लिया होगा सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए। देख लेते हैं अगला सवाल।
एक सवाल गाइज आपका ये भी आसान पूछा गया, फियर ऑफ हॉस्पिटल, जो आपके अस्पताल होते हैं अगर उनसे डर लगता है किसी को, इनको डर को क्या बोला जाता है? तो गाइज इसको मैं डायरेक्ट बता देता हूँ आपका, इसको बोला जाता है नास्कोमफोबिया। नास्कोमफोबिया यानी थर्ड ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। यह सवाल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पूछा गया। दोस्तों पेपर आपका आसान था। अब मैं आपको देखो, मैं आपको गारंटी देता हूं अगर आपने यह वीडियो अब पूरा देख लिया हंड्रेड परसेंट आपका पेपर बहुत बढ़िया होगा और आपका सिलेक्शन भी होगा। एक एक सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है। एक सवाल गाइज आपसे ये भी पूछा गया, एक group of people travelling together specially in a desert, इनको क्या बोला जाएगा? अगर एक आदमियों का झुंड अगर आपका एक साथ चलता है कहाँ पर? रेगिस्तान में, इनको क्या बोला जाता है? कारावान। फर्स्ट ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है गाइस, आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं आपको कैसे करना था। तो गाइस ये आपका गणित का सवाल पूछा गया, 450 सेबों में से 30% आपके सड़े हुए हैं, कितने प्रतिशत आपके ठीक होंगे आपको ये बताना था, मतलब कितने सेब आपके ठीक होंगे। देखो दोस्तों 450 सेब है, कोई भी चीज़ अपने आप में 100% होती है, तो दोस्तों 30% अगर यहाँ पर ख़राब है तो दोस्तों बढ़िया वाले कितने होंगे? 100 में से 30 जाके बचेंगे 70%। और दोस्तों आपका जो ये 450 दिया है ये किसकी वैल्यू है? 100% की। जीरो से जीरो कट जाएगा, ये क्या आ जाएगा? 1% की वैल्यू आ जाएगी पैंतालीस बटे दस। हमें निकालनी थी किसकी वैल्यू? स, इसकी 70% की वैल्यू बतानी थी आपको। दोनों तरफ 70 से गुणा कर देंगे तो कट के गाइस क्या आएगा? सात पंजे पैंतीस, हासिल तीन, सात चौक अट्ठाईस और तीन इकतीस। तो दोस्तों 315 इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। आपको करना क्या था? 70% लेना था बस, किसका? ये पैंतालीस बटे दस का। तो दोस्तों 315 इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। जो आपके ठीक वाले सेब होंगे वो हो जाएंगे आपके 315। तो दोस्तों आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। ठीक है, लाइक करते हुए चलेंगे और सब्सक्राइब कर लेंगे मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए, 2021 में एक नौकरी लेने के लिए। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस ये भी आसान पूछ लेगा। देखो मैं बता देता हूँ इसको कैसे करना था। ए अनुपात बी की वैल्यू दी गई है, बी अनुपात सी की वैल्यू दी गई है और इसकी वैल्यू पूछी है। क्या करेंगे गाइस, आप देख सकते हो यहाँ पर बी आपका कॉमन है, तो क्या करेंगे, तीन अनुपात पाँच और सात अनुपात नौ, इनको एक जगह पर रख लेंगे क्योंकि बीच वाले कॉमन है, ये कॉमन है, ये कॉमन है। तो क्या करेंगे, कैसे करेंगे, देखो जो ये सात है, सात की गुणा तो ऊपर कर देंगे और जो ये पाँच है, पाँच की गुणा नीचे कर देंगे। तो गाइस जब आप इसको सोल्व करोगे तो क्या आएगा, सात की गुणा करो, सात तीन इक्कीस अनुपात पैंतीस, नीचे क्या आएगा पैंतीस अनुपात यह आएगा आपका पैंतालीस। मतलब आपको ये गुणा करनी थी बीच वाली संख्या से जो कॉमन है। तो दोस्तों ये पार्ट आपका कॉमन आ गया, कॉमन वाले को एक जगह जोड़कर लिख लो, इक्कीस अनुपात पैंतीस, इसको एक बार लिख लेंगे हम, और ये आपका आ जाएगा पैंतालीस। तो गाइज ये आ गया आपका ए, ये आ गया बी, ये आ गया सी। हमें पूछा था सी अनुपात ए, तो सी अनुपात ए क्या हो जाएगा, इन दोनों की वैल्यू, तो यह आ जाएगा आपका पैंतालीस अनुपात इक्कीस। जब आप इसको सोल्व करोगे तो कितने से कटेगा, तीन से पंद्रह बार, तीन से सात बार। तो दोस्तों इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा पंद्रह अनुपात सात। ठीक है गाइस, आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे, इतने आसान तरीके से इसी ट्रिक से आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे, आराम से आप लोग कर सकते थे। आगे बढ़ लेते गाइस, अगला सवाल भी देख लेते हैं। बहुत बेहतरीन ये पेपर है, आराम से आप लोग सिलेक्शन ले सकते हो। अगर आपने अभी यह वीडियो पूरा देख लिया तो दोस्तों कोई सवाल आपका बचने नहीं दूंगा, सभी को मैं आपको ट्रिक से कराने जा रहा हूं। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी आसान पूछ लिया गया, ग्यारह का अनुपात दिया गया है, पंद्रह का अनुपात पूछा है। कैसे करेंगे, ग्यारह का वर्ग करेंगे और ग्यारह में दो की गुणा करके जोड़ देंगे, यही लॉजिक लगेगा आपका। अब इसको सोल्व करो, एक सौ इक्कीस प्लस बाईस, तो यह आएगा आपका एक सौ तैंतालीस। तो एक सौ तैंतालीस हमें मिल गया। यही लॉजिक यहाँ पर भी लगेगा, पंद्रह का वर्ग करेंगे, पंद्रह में दो की गुणा करके जोड़ देंगे, तो गाइज ये आएगा आपका दो सौ पच्चीस प्लस तीस, तो गाइज ये आ जाएगा आपका दो सौ पचपन। दो सौ पचपन इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे, दो सौ पचपन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। तो दोस्तों एक सवाल ये भी बड़ा आसान पूछ लिया गया, पाँच सौ पचास रुपये को राम तथा शाम में बांट रहा है पाँच अनुपात छः में। तो गाइज जो ये पाँच सौ पचास रुपये है ये टोटल कितना है यहाँ पर ग्यारह, और ग्यारह की वैल्यू क्या है पाँच सौ पचास, क्योंकि दोस्तों ये भी आपका टोटल है, ये भी आपका टोटल है, तो ग्यारह की वैल्यू है पाँच सौ पचास।
और एक की वैल्यू क्या आ जाएगी? पचास, क्योंकि ग्यारह पंजे पचपन होता है। हमें निकालनी थी कितने की वैल्यू, राम तथा श्याम में कितना बटेगा। तो गाइस जो ये पाँच अनुपात छः है, इसमें पचास की गुणा करेंगे, इसमें पचास की, क्योंकि एक की वैल्यू है पचास। तो जब गुणा करोगे तो ये आएगा आपका दो सौ पचास, और जब छः की गुणा पाँच में करोगे तो ये आएगा तीन सौ। तो दोस्तों राम को मिलेंगे दो सौ पचास रुपये, श्याम को मिलेंगे तीन सौ रुपये। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे, बहुत ही आसान ये सवाल था। अगर आप लोगों को लगता है वीडियो मेहनत से बनती है तो गाइज लाइक करके जरूर जाना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए, मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं कैसे करना था। तो गाइज ये सवाल आपका रीजनिंग का पूछ लिया गया। एक कोड भाषा में फोग को ऐसे लिखा जाता है, लैम्प को कैसे लिखा जाएगा। देखो फोग को कैसे लिखा जाता है, P G H B. Logic check करेंगे, पहले हम लॉजिक चेक करेंगे आराम से, कोई भागने की जरूरत नहीं है। एफ के बाद में ए बी सी डी में क्या आता है, जी, ओ के बाद में पी, ए बी सी डी की बात कर रहा हूँ जो आपके अल्फ़ाबेट होते हैं। ए के बाद में बी, जी के बाद में एच। यही लॉजिक, यही पैटर्न आपका यहाँ पर भी लगेगा, यहाँ पर ऐसे ऐसे ऐसे। एल के बाद में क्या आता है, एम, ए के बाद में क्या आता है, बी, ए बी सी डी में कह रहा हूँ, एम में आता है, एम के बाद में आता है एन और बी के बाद में आता है सी। तो दोस्तों यही सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। I hope दोस्तों आपको क्लियर हो गया होगा, आपके समझ में भी आ गया होगा कैसे आपको सवाल करना था। आगे बढ़ लेते हैं, पूरी जानकारी ले लेते हैं। तो दोस्तों जो भी बच्चों ने मुझे यहाँ पर सवाल बताए, हंड्रेड परसेंट रियल सवाल मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आप दो हज़ार इक्कीस में मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, ये प्लेटफॉर्म आपके लिए बेस्ट रहेगा। नीचे लाल कलर का बटन दबाकर आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को ऑन कर लेना है ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो गाइस सब्सक्राइब करके जरूर जाना। examatic study सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए जाना जाता है। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और भगवान करे आपका अगला पेपर बहुत बढ़िया हो। धन्यवाद।